सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने इस यूट्यूब चैनल को और दबा दीजिए बेल आइकन को लेटेस्ट एजुकेशन वीडियोस के लिए।
तो स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। मैं शुभम जैन और आज पर्यावरण अध्ययन के अंतर्गत एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ में आपके सामने उपस्थित हुआ हूँ। यहाँ से सॉलिड आपका क्वेश्चन बनता है टेट एग्जाम्स में, जिसका नाम है भोजन, भोजन के घटक और भोजन की क्या आवश्यकता है, भोजन में कौन-कौन से पोषक तत्व पाए जाते हैं, उनका क्या उपयोग है, ये सभी जानकारी हम आज इस वीडियो में कवर करेंगे। और ये हमारे जीवन का आधार भी है। भोजन के बिना हम अपने जीवन की कल्पना कर ही नहीं सकते हैं, क्योंकि ये हमारी दैनिक आवश्यकताओं की पूर्ति का सबसे बड़ा माध्यम है। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। भोजन के घटक, भोजन की क्या आवश्यकता है। जो सजीव हैं, सभी सजीव, सजीव यानी कि जीवित प्राणी और पेड़ पौधे और जानवर, इनको भोजन की आवश्यकता होती है। बिना भोजन के कोई भी सजीव नहीं रह सकता है। सभी सजीवों को जीवित रहने तथा कार्य करने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। इस ऊर्जा को वे भोजन से प्राप्त करते हैं। देखिए, कोई भी कार्य करना है उसके लिए हमें एनर्जी चाहिए होती है, बिना एनर्जी के हम आगे वर्क नहीं कर पाते हैं। तो ये एनर्जी हमें कहाँ से प्राप्त होती है? ये हमें भोजन से प्राप्त होती है। अगर आप भोजन नहीं करेंगे तो धीरे-धीरे आपका शरीर अस्वस्थ हो जाए हो जाएगा और ऊर्जा की कमी होती जाएगी, जिस कारण से आप कोई भी कार्य करने के सक्षम नहीं रह पाएंगे। तो ऊर्जा के अलावा भी अगर हम बात करें तो कई अन्य पदार्थ ये हमें देता है जो हमें विभिन्न प्रकार की बीमारियों से बचाता है तथा हमारे शरीर को विकसित होने में सहायक होता है। तो भोजन से हमें बहुत सारे पोषक तत्व प्राप्त होते हैं, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन है, वसा है, विटामिन्स हैं, मिनरल्स हैं। तो ये सभी हमें भोजन से, फल फूलों से प्राप्त होते हैं। अब ये पोषक तत्व क्या होते हैं वो हम समझ लेते हैं। तो ऐसे तत्व जो पोषण देते हैं पोषक तत्व कहलाते हैं। पोषक तत्व मुख्यतः पांच प्रकार के हैं। ये पोषक तत्व हैं कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन, विटामिन और खनिज लवण। देखिए, पोषण प्रदान करने वाले, पोषण मतलब कि हमें भोजन प्रदान करने वाले, जिनके कारण हमारा पोषण होता है, वो हमें जो तत्व प्रदान करते हैं उन तत्वों को हम क्या बोलते हैं, पोषक तत्व। और प्रमुख रूप से पांच होते हैं पोषक तत्व, जिसमें सबसे पहले कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन, विटामिन और खनिज। बारी बारी से हम इनका अध्ययन करेंगे, इनकी क्या कार्य हैं हमारे शरीर में और ये हमें कौन से पदार्थों से प्राप्त होते हैं, मतलब कि इनके स्रोत क्या हैं, सोर्सेज क्या हैं, उन पर भी हम आगे बात करेंगे। तो लास्ट तक ये वीडियो आप देखते रहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ से निकल के आते हैं।
भोजन के घटक क्या हैं? अब देखिए, भोजन के घटक, वही बात, जो पोषक तत्व होते हैं वही भोजन के घटक कहलाते हैं। तो भोजन में पाए जाने वाले पोषक तत्वों को भोजन के घटक कहते हैं। विभिन्न खाद्य पदार्थों में विभिन्न तरह के पोषक तत्व पाए जाते हैं। तो अलग-अलग प्रकार के खाद्य पदार्थ होते हैं और उनमें अलग-अलग तरह के पोषक तत्व पाए जाते हैं। जैसे कि अगर हम बात करें, जो मीठे फल होते हैं उनमें कार्बोहाइड्रेट्स अधिक मात्रा में पाया जाता है और जो सोयाबीन इत्यादि हैं इनमें प्रोटीन ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। घी या तेल है इनमें फैट यानी कि वसा पाया जाता है। तो अलग-अलग प्रकार के भोज्य पदार्थों में अलग-अलग प्रकार के पोषक तत्व पाए जाते हैं। भोजन के घटक जो है मुख्यतः पांच प्रकार के हैं जो अभी हमने बतलाए थे। ये हैं कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन, विटामिन और खनिज। इनके अतिरिक्त हमारे भोजन में रुक्षांश तथा जल भी शामिल है, जिनकी हमारे शरीर को आवश्यकता है। विभिन्न पोषक तत्व हमारे शरीर के लिए क्या करते हैं, देखिए अब बारी-बारी से हम इनका अध्ययन कर लेते हैं और समझेंगे कि इनका हमारे शरीर में क्या महत्व है, ये क्या कार्य करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कार्बोहाइड्रेट की। देखिए, कार्बोहाइड्रेट तीन चीज़ों से मिलकर बना होता है। एक तो होता है कार्बन, जिसको हम सी से दर्शाते हैं, इसका संकेत सी होता है। इसके बाद ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का संकेत ओ होता है, और हाइड्रोजन जिसका संकेत एच होता है। ठीक है, तो कार्बोहाइड्रेट, कार्बो, अगर इसका संधि विच्छेद करें तो कार्ब यानी कि कार्बन, ओ, ओ यानी कि ऑक्सीजन, और हाइड्रेट यानी कि हाइड्रोजन। तो कार्बोहाइड्रेट जो हैं मुख्य रूप से हमारे शरीर को क्या काम करते हैं, ऊर्जा प्रदान करते हैं। हमारे शरीर को जो ऊर्जा प्राप्त होती है वो किसके माध्यम से प्राप्त होती है, कार्बोहाइड्रेट के माध्यम से प्राप्त होती है। सभी सजीवों को प्रतिदिन के कार्यों को करने के लिए इस ऊर्जा की आवश्यकता होती है। कार्बोहाइड्रेट मुख्यतः मंड, मंड जो यानी कि स्टार्च और शर्करा, शर्करा यानी कि शुगर के रूप में पाए जाते हैं, जैसे कि ग्लूकोज। अब देखिए यहाँ पर एक बात आपको गौर करना है, जो बायोलॉजी के स्टूडेंट्स नहीं हैं और अगर उन्होंने बायोलॉजी का अध्ययन नहीं किया हुआ है तो उनको बता दें कि ये जो ग्लूकोज है, इस ग्लूकोज का अर्थ वो नहीं है जो मार्केट में मेडिकल्स पे हमें ग्लूकोज मिलता है। ये ग्लूकोज एक प्रकार की शर्करा है, एक प्रकार का शुगर है, जो कि हमें सब्जियों और फलों में प्राप्त होता है। तो फल और सब्जियों में जो मीठापन होता है वो ग्लूकोज, फ्रक्टोज, सुक्रोज आदि ये जो शर्करा होती हैं इनके कारण होता है। और ये ग्लूकोज, फ्रक्टोज, सुक्रोज आदि जो शर्करा हैं इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, कार्बोहाइड्रेट बोलते हैं। तो ग्लूकोज जो कि एक प्रकार का शुगर है, ये तुरंत ऊर्जा प्रदान करता है। और ग्लूकोज को हम पौधों का भोज्य पदार्थ भी कह सकते हैं, क्योंकि जब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है तो उसके माध्यम से ग्लूकोज और फ्रक्टोज प्राप्त होते हैं। ग्लूकोज बनता है और कुछ मात्रा में जल और ऑक्सी कार्बन डाइऑक्साइड निकल, ऑक्सीजन निकलती है। एक क्वेश्चन एक बार बताया था हमने एक वीडियो में जब हम प्रकाश संश्लेषण का अध्ययन कर रहे थे, तो इसमें क्या-क्या प्राप्त होता था? प्रकाश संश्लेषण में ग्लूकोज प्राप्त होता था। यही ग्लूकोज पौधों का भोजन कहलाता है, ठीक है। और इसके अलावा ऑक्सीजन भी प्राप्त होती है जो कि हम सांस लेने के लिए उपयोग करते हैं। तो ये जो ग्लूकोज होता है वो एक प्रकार का शुगर है और इसे तुरंत ऊर्जा प्रदान करता है। यही कारण है कि धूप या भाग दौड़ के कारण अधिक थकान होने पर हम ग्लूकोज को जल में मिलाकर पीते हैं। देखिए, सिंथेटिक ग्लूकोज जो है वो हमें मार्केट में मेडिकल्स पे मिल जाता है। तो जब भी एनर्जी की कमी होती है, थकान होती है, तो हम ग्लूकोज को पानी में मिलाकर पी लें तो उससे थकान कम हो जाती है, दूर हो जाती है और शरीर को ऊर्जा प्राप्त होती है। ग्लूकोज हमें तुरंत ऊर्जा प्रदान करता है। हमारा पाचन तंत्र कार्बोहाइड्रेट वाले भोजन को ग्लूकोज में बदल देता है, जो खून में मिलकर हमें ऊर्जा प्रदान करता है। तो सीधी सी बात यह है कि कार्बोहाइड्रेट क्या है? एक प्रकार का शुगर, शर्करा, और इसका काम क्या है? शरीर को ऊर्जा प्रदान करना। वैसे खाद्य पदार्थ जिनमें कार्बोहाइड्रेट बहुतायत में पाया जाता है उनको ऊर्जा देने वाला भोजन कहा जाता है, एनर्जी गिविंग फूड्स। देख लेते हैं कुछ स्रोत जिनसे हमें कार्बोहाइड्रेट प्राप्त होता है। तो हम प्रत्येक खाने में अनाज से बने हुए भोजन को अधिक मात्रा में खाते हैं, जैसे कि रोटी है, चावल है, आलू है इत्यादि। ये खाद्य पदार्थों में कार्बोहाइड्रेट अधिक मात्रा में होता है, ठीक है। तो हम प्रतिदिन में जो खाना यूज करते हैं उसमें जैसे कि रोटी है, चावल है, तो इनमें क्या पाया जाता है? कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। सभी अनाज कार्बोहाइड्रेट के मुख्य स्रोत हैं, जैसे चावल, गेहूं, मक्का, जौ इत्यादि। कई तरह के फल और सब्जियां भी कार्बोहाइड्रेट के अच्छे स्रोत हैं, जैसे कि आलू, शकरकंद, केला इत्यादि। अतः हमें कार्बोहाइड्रेट मुख्य रूप से अनाज, आलू, केला, चीनी आदि से प्राप्त होता है। तो सीधी सी बात यह है कि आपको कार्बोहाइड्रेट के पाने के लिए, उसकी प्राप्ति के लिए, उसकी कमी को दूर करने के लिए अलग से कुछ खाने की ज़रूरत नहीं है। आप प्रतिदिन पौष्टिक आहार लीजिए, चावल, अनाज या रोटी, दाल, चावल और जो सब्जियां हैं उनका आप प्रयोग कीजिए, फल फूल लीजिए, तो इन्हीं में कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। अब हम बात कर लेते हैं दूसरे, इसका जो दूसरा प्रकार है पोषक तत्वों का, वसा। वसा जिसको हम फैट कहते हैं, तो ये प्रमुख रूप से ऑयल या घी इत्यादि में पाया जाता है। तो वसा भी हमें ऊर्जा प्रदान करता है। कार्बोहाइड्रेट की तुलना में वसा हमारे शरीर को अधिक ऊर्जा प्रदान करता है, लेकिन हमारा शरीर वसा से ऊर्जा कार्बोहाइड्रेट की अपेक्षा देरी से प्राप्त करता है। तो ज़्यादा ऊर्जा मिलती है लेकिन टाइम ज़्यादा लग जाता है, क्योंकि वसा जो है पाचन के क्रम में वसा का विघटन देरी से होता है। आपने सुना होगा, आप जानते भी होंगे कि जो घी, तेल इत्यादि हैं, इनका पाचन बड़ी देरी से हो पाता है। तो ये फैट है, वसा है, इनसे भी ऊर्जा मिलती है, लेकिन पाचन धीरे-धीरे होता है, तो ऊर्जा थोड़े, ऊर्जा प्राप्त करने में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा इसमें लग जाता है। चूँकि वसा भी हमें ऊर्जा प्रदान करता है, अतः वसायुक्त भोजन को भी ऊर्जा देने वाला भोजन कहा जाता है।
भोजन के द्वारा ग्रहण किया गया आवश्यकता से अधिक कार्बोहाइड्रेट की मात्रा वसा के रूप में त्वचा के भीतर संरक्षित हो जाती है। इसी कारण से अधिक खाने वाले व्यक्ति अक्सर मोटापे का शिकार हो जाते हैं। आप ये जानते होंगे कि ज़्यादा घी का प्रयोग करने से मोटापे का शिकार हो जाते हैं लोग। क्यों हो जाते हैं, उसका कारण यहाँ पर दिया गया है। देखिए, जब भी हम भोजन के द्वारा ग्रहण करते हैं और आवश्यकता से ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट की मात्रा हमारे शरीर में आ जाती है तो ये त्वचा के भीतर संचित होने लगती है और इस कारण से व्यक्ति मोटापे का शिकार हो जाते हैं। भोजन के अभाव में हमारा शरीर संरक्षित वसा का उपयोग ऊर्जा प्राप्त करने के लिए करता है। वसा हमारे शरीर के अंदरूनी अंगों को सुरक्षा भी प्रदान करता है। साथ ही वसा हमारे शरीर को गर्म भी रखता है। तो आप समझ सकते हैं कि ये जो पोषक तत्व हैं वो हमारे शरीर के लिए कितने ज़्यादा उपयोगी हैं। वसा के जो मुख्य स्रोत हैं उनकी बात कर लें। हम वसा पौधों और जानतों दोनों, जानतों यानी कि जंतु, दोनों स्रोतों से प्राप्त करते हैं। पौधों से प्राप्त वसा के मुख्य स्रोत कौन-कौन से हैं? सरसों का तेल, मूंगफली का तेल, सूरजमुखी का तेल, नारियल का तेल आदि तथा दूध से बने मक्खन तथा घी से प्राप्त होने वाले वसा जंतु स्रोत से आते हैं। तो ये वसा के प्रमुख स्रोत हैं। इसके अलावा मीट, मछली, अंडे, दूध, घी, मक्खन, मूंगफली का तेल, सूरजमुखी का तेल, नारियल का तेल, सरसों का तेल, ये वसा के मुख्य स्रोत हैं। तो दूध या दूध से बने जो स्रोत हैं जैसे कि घी है, मक्खन इत्यादि है, तो इनमें वसा सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। अब अगला जो पोषक तत्व है वो है प्रोटीन। प्रोटीन की आवश्यकता हमारे शरीर की वृद्धि तथा स्वस्थ रखने के लिए होती है। तो प्रोटीन का कार्य क्या है? शरीर की वृद्धि करना और शरीर को स्वस्थ बनाए रखना। जैसे एक घर को बहुत सारे ईंटों से मिलकर बना होता है, उसी तरह हमारा शरीर सेल, सेल यानी कि कोशिकाओं से बना होता है। अर्थात सेल जिसे हिंदी में कोशिका कहते हैं, हमारे शरीर की इकाई है। सबसे छोटी इकाई जो है शरीर की वो कोशिका है और कोशिका प्रोटीन से बना होता है, अतः हमारा शरीर भी प्रोटीन से बना होता है। हमारे बाल भी एक तरह के प्रोटीन से बने हैं जिसे केराटिन कहते हैं। केराटिन प्रोटीन पाया जाता है हमारे जो त्वचा और बाल होते हैं उनमें, ठीक है। अब चूंकि जो सेल है यानी कि कोशिका जो है वो प्रोटीन से बना होता है, अतः प्रत्येक नया सेल बनाने के लिए हमारे शरीर को प्रोटीन की आवश्यकता होती है। तो ये प्रोटीन बनता कहाँ है? तो ये बनता है केंद्रक के अंदर राइबोसोम पाया जाता है, ठीक है। कोशिका होती है, कोशिका में राइबोसोम पाया जाता है, उस राइबोसोम में प्रोटीन का निर्माण होता है। तो राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है। इसके अलावा सेल की मरम्मत करने के लिए भी प्रोटीन की आवश्यकता होती है। बच्चे चूंकि तेजी से बढ़ते हैं, अतः बच्चों को अधिक प्रोटीन की आवश्यकता होती है। उसी प्रकार एक बीमार व्यक्ति को पुनः स्वस्थ होने के क्रम में क्षतिग्रस्त सेल को ठीक करने के लिए अधिक प्रोटीन की आवश्यकता होती है।
यही कारण है कि डॉक्टर बीमार व्यक्ति को प्रोटीन की गोली या पाउडर देते हैं ताकि एक बीमार व्यक्ति जल्द से ठीक हो सके। यही कारण है कि प्रोटीन युक्त भोजन को प्रायः शरीर वर्धक भोजन कहा जाता है। तो हमें प्रोटीन युक्त भोजन का उपयोग करना चाहिए जिससे कि हमारा वृद्धि और विकास सुचारू रूप से होता रहे। अब प्रोटीन के स्रोत क्या हैं, इसकी सोर्सेज क्या हैं? तो प्रोटीन जो है वो भी जंतु और पेड़ पौधों दोनों से प्राप्त होता है। अगर हम बात करें जंतुओं से तो मांस है, मछली है, अंडे हैं, इसके अलावा पौधे, पौधों में दाल है, सोयाबीन है, बीन्स है और इसके अलावा भी बहुत सारे स्रोत हैं जिनसे प्रोटीन प्राप्त होता है। अगर हम बात करें सबसे ज़्यादा प्रोटीन की तो सबसे ज़्यादा प्रोटीन जो है वो हमें सोयाबीन से प्राप्त होता है। तो अगर आप वेजिटेरियन हैं तो आप सोयाबीन का उपयोग कर सकते हैं। नॉन वेजिटेरियन भी अगर चाहें तो इसका उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि इनमें, इसमें सबसे ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है और ये सर्वसुलभ है। आप जानते ही हैं मध्य प्रदेश को सोयाबीन प्रदेश, सोया स्टेट कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर सोयाबीन सबसे ज़्यादा मात्रा में उत्पादित होता है। एक वयस्क को प्रतिदिन उसके वजन के प्रत्येक किलोग्राम के लिए एक ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है। अर्थात यदि एक व्यक्ति का वजन 50 किलोग्राम है तो उसे प्रतिदिन 50 ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होगी। अब हम बात कर लेते हैं अगले पोषक तत्व की, जिसका नाम है विटामिन। तो विटामिन कई प्रकार के होते हैं और वो हमारे शरीर की रक्षा करते हैं। अलग-अलग जो विटामिन हैं उनका कार्य अलग-अलग है, जैसे कि विटामिन ए होता है, विटामिन बी है, विटामिन सी है, और डी है, ई है, विटामिन के है। तो ये अलग-अलग प्रकार के विटामिन हैं। और जो विटामिन बी है इसके भी अलग-अलग टाइप हैं, vitamin B one, B two, इस तरह से। तो विटामिन रोगों से हमारे शरीर की रक्षा करते हैं। विटामिन हमारी आँख, हड्डियों, दांतों और मसूड़ों को स्वस्थ रखने में भी सहायता करते हैं। हालाँकि हमारे शरीर को विटामिन की बहुत थोड़ी मात्रा की आवश्यकता होती है, परंतु विटामिन हमारे शरीर के सही तरीके से कार्य करने के लिए अति आवश्यक है। किसी एक भी विटामिन के अभाव में हमारा शरीर बीमार पड़ सकता है। विटामिन कई प्रकार के होते हैं। अब तक कुल 20 प्रकार के विटामिनों की खोज की जा चुकी है। सभी विटामिन को अलग-अलग नामों से जाना जाता है, जैसे कि vitamin A, C, D, E, K. इसके साथ ही विटामिन बी का एक ग्रुप है। विटामिन बी के ग्रुप को विटामिन बी कॉम्प्लेक्स कहते हैं और विटामिन बी कॉम्प्लेक्स में vitamin B one, B two, B three, B six, B twelve आते हैं। अब विटामिन का अर्थ क्या होता है तो वो देख लेते हैं। विटामिन शब्द लैटिन भाषा के विटा से बना है, जिसका अर्थ जीवन होता है। अर्थात तो विटामिन का अर्थ जी, शरीर को जीवित रहने के लिए आवश्यक कार्य को करने में सहायता करने वाला होता है।
हमारे शरीर के लिए अलग अलग कार्य के लिए अलग अलग विटामिन की आवश्यकता होती है। जैसे कि विटामिन ए जो है वो हमारी त्वचा और आँखों को स्वस्थ रखने में सहायता करता है। विटामिन सी हमारे शरीर को विभिन्न प्रकार की बीमारियों से लड़ने में सहायता करता है। विटामिन डी हमारे दांतों और हड्डियों को स्वस्थ रखता है। तो इस तरह से अन्य विटामिन के भी अलग अलग उपयोग हैं। अब विटामिन के जो स्रोत हैं वो क्या क्या हैं? तो विटामिन जो है वो हमें केवल पौधों से प्राप्त करते हैं, जानवर जो है वो विटामिन नहीं बनाते हैं। तो दूध है, मछली का तेल है, पपीता है, पालक है, गाजर है, ये सभी विटामिन ए के अच्छे स्रोत हैं। तो ये विटामिन ए के स्रोत की बात की हमने। अगर हम विटामिन बी की बात करें, विटामिन सी की बात करें, तो ये नारंगी, टमाटर, नींबू, अमरूद और अन्य सभी खट्टे फल जो हैं वो विटामिन सी के अच्छे स्रोत हैं। दूध, अंडे, मछली आदि विटामिन डी के अच्छे स्रोत हैं। देखिए, सबसे ज़्यादा विटामिन डी पाया जाता है सूर्य के प्रकाश में। ये एक प्राकृतिक स्रोत है और इसके लिए आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। सूर्य की जो रोशनी है यानी कि धूप, उसमें हमारा शरीर विटामिन बनाता है। और कौन सा विटामिन? Vitamin D. खनिज एवं लवण, तो ये मिनरल्स कहलाते हैं। हमारे शरीर के उचित विकास तथा अच्छे स्वास्थ्य के लिए खनिज लवण आवश्यक हैं। खनिज लवण जो हमारे शरीर के लिए काफ़ी आवश्यक हैं, इनमें से कुछ जिनके नाम यहाँ पर दिए गए, sodium, potassium, calcium, chloride, iron, fluoride, sulphur, phosphorus, iodine इत्यादि। ठीक है, हालाँकि हमारे शरीर को खनिज लवण की आवश्यकता बहुत कम मात्रा में होती है, लेकिन किसी भी एक खनिज लवण के उचित मात्रा के अभाव में हम बीमार हो सकते हैं। तो बीमारियों से लड़ने में ये हमारी सहायता करते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। फास्फोरस, फास्फोरस और यहाँ पर संकेत गलत बन गया फास्फोरस का। फास्फोरस का संकेत होता है पी और कैल्शियम का संकेत होता है सी ए। तो जो फास्फोरस और कैल्शियम है ये हमारे दांतों और हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए आवश्यक होते हैं। जिन लोगों की हड्डियाँ कमज़ोर हैं या फिर दांत कमज़ोर हैं तो इसका मतलब है कि उनके दांतों में या हड्डियों में कैल्शियम और फास्फोरस की कमी है, इसलिए उनको कैल्शियम की गोलियां प्रोवाइड की जाती हैं। कैल्शियम हमारे हृदय को सुचारू रूप से काम करने में तथा खून को जमने में मदद करता है, रक्त का थक्का बनाने में सहायता करता है। इसके अलावा दूध, हरी साग सब्जियां जैसे कि मटर, बीन्स आदि जो हैं वो कैल्शियम के अच्छे स्रोत हैं और जिनसे हम कैल्शियम प्राप्त करते हैं। इसके बाद बात करें आयोडीन की, तो जो आयोडीन है उसके अभाव में घेंघा रोग हो जाता है, गोइटर। ठीक है, इसमें ये गले का एक रोग है जिसमें गला थोड़ा बड़ा हो जाता है, फूल जाता है। तो घेंघा रोग से ग्रसित व्यक्ति के गले का अग्रभाग फूल जाता है। कई कंपनियां नमक में आयोडीन मिलाकर बेचती हैं जिसे आयोडाइज्ड नमक कहा जाता है। इस नमक से हमें आयोडीन की सही मात्रा मिलती रहती है। घरों में प्रयुक्त होने वाले नमक का रासायनिक नाम क्या है? सोडियम क्लोराइड, और इसका सूत्र होता है N A C L. N A कहलाता है सोडियम और C L chlorine, sodium chloride. Iron, iron यानी कि लोहा, ठीक है। आयरन जो है आयरन हमारे खून में हीमोग्लोबिन बनाने में सहायता करता है। तो रक्त में जो हीमोग्लोबिन पाया जाता है वो किसकी देन होती है? आयरन की। हीमोग्लोबिन के कारण ही हमारा खून लाल रंग का होता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से निकला है। आज का जो हमारा लेक्चर है बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। आप पिछले जितने भी एग्जाम्स हुए हैं वर्ग तीन के पर्यावरण से रिलेटेड क्वेश्चन जिनमें आए हुए हैं, चाहे वो सी टेट हो, यूपी टेट हो या और कोई भी टेट हो, वहाँ पर आप देखेंगे यहाँ से एक ना एक क्वेश्चन आपको ज़रूर मिलेगा। हीमोग्लोबिन की सहायता से ही खून फेफड़े से ऑक्सीजन लेकर हमारे शरीर के सभी भागों में पहुंचाता है। ठीक है, हीमोग्लोबिन कौन बनाता है? आयरन। और हीमोग्लोबिन के कारण ही हमारे खून का रंग कैसा होता है? लाल। और हीमोग्लोबिन का काम क्या है? ये जो फेफड़े हैं वहाँ से ऑक्सीजन लेकर हमारे शरीर के सभी अंगों में पहुंचाता है। लोहा यानी कि आयरन, इसकी कमी के कारण खून में हीमोग्लोबिन की मात्रा कम हो जाती है तथा इस बीमारी को एनीमिया कहा जाता है, यानी कि रक्ताल्पता, या इसको हम खून की कमी भी कहते हैं। एनीमिया से ग्रसित व्यक्ति हमेशा थका हुआ महसूस करता है। अंडे, मांस, हरी साग सब्जियां, गाजर, अंकुरित अनाज आदि आयरन के अच्छे स्रोत हैं। इसके अलावा जो पालक की भाजी होती है वो एक बहुत अच्छा स्रोत है जिसमें आयरन पाया जाता है। फ्लोरीन, अब हम बात कर लें फ्लोरीन की, तो फ्लोरीन का संकेत होता है एफ। फ्लोरीन हमारे दांतों के ऊपरी परत जिसे एनामेल कहते हैं को बनाता है और इसको मजबूत रखता है। यह हमारे दांतों को सड़ने और ख़राब होने से रोकता है। कौन? फ्लोरीन। तो ये एनामेल की परत बनाता है हमारे दांतों के ऊपर। पोटेशियम, पोटेशियम का संकेत होता है के। ये हमारे शरीर को अच्छी तरह बढ़ने में सहायता करता है, साथ ही यह हमारे खून तथा कोशिकाओं को स्वस्थ रखता है। पोटेशियम के अभाव में हमारी मसल्स, मसल्स यानी कि मांसपेशियां क्या हो जाती हैं? कमज़ोर हो जाती हैं। तो पोटेशियम कई प्रकार के होते हैं, इनमें से हरा और पीला, हरी और पीली सब्जियां जो हैं वो पोटेशियम के अच्छे स्रोत हैं। तो इस तरह से हमारा ये लेक्चर यहीं पर संपन्न होता है। एक नए लेक्चर के साथ कल आपसे दोबारा मुलाकात।